अखिल भारतिय कॉंग्रस कमीटी के प्रवक्ता और मध्य प्रदेश की लोगसबा चुनाफ मीडिया प्रभारी श्री चरन सिंग सप्राजी की पत्रुकार वारता पिसले 10 साल अन्याय काल ग्यारा जन्वरी भोपाल 2024 को भाजबा सरकार द्वारा दश्वर्शों के गंबीर अन्याय के हमारे लोगों हमारे लोकतंत्रों और हमारे सविधान को गंबीर चोट पहुचाई है बेताहाशा वेरोजगारी ने हमारे युवाओं के सपनों और भविश्य को पूरी तरहा से चक्ना चूर कर दिया कमर तोड महिंगाई ने हमारे गरीबों और मध्यम वर्ग की महनत की कमाई को नश्ट कर दिया है आये समानता चरम पर है मुठी पर अरपतीव धनकुबेर वर्तमान व्यवस्था पर शासन करते हैं और उसको कठ पुतली बनाते हैं दलेता दिवासी पिश्डवर गलप संख्यक और गरीबों के साथ भेदभाव वत्यचार किया गया किसानों के साथ धोका हुआ है महिलाओं के खिलाफ अपराद चरम पर है अपरादियों का महिमा मंडन किया गया सभी स्वाय यक्त लोकतांतुरिक संस्थाओं का गला घोट कर उन्हें अधीन कर दिया गया चुनी हुई सरकारों को अवैद रूप से उखाड फैकने के लिए विपक्ष के खिलाफ ED, CBI, IT और इस्तमाल करने समाने बन गया है पूरे विपक्ष को निलंबित करने कानून बनाये जाते हैं इन की घुसपेट को क्लीन चिट देकर राष्टे सुरक्षा को गंभीर खत्रे में डाला गया है से अधिक है तीन में से एक ग्राजुएट नौकरी की तलाश में है लेकिन नहीं मिल पा रही दूसरा मेंगाई की मार से बच्चत नश्ट पेचोल डीजल, LPG, CNG, आटा, दाल, चावल, खाना, पकाने का तेल, दूद, सब कुछ मेंगा हो गया है अवश्यक वस्तों पर GST लगाया गया, घरेलू बचट पचास साल के निचलिस तरपर है तीसरा, खेती और किसानों से धोका, मोधी सरकार के तीन काले कानूनों ने किसानों को एक साल तक धरने पर बैठने को मजबूर कर दिया यह साड़े साथ सो हुए शहीद, भारत में हर घंटे कम से कम एक किसान आत्महत्या से मरता है चौथा, कमजोर वर्गो, जैसे SCSTOBC अलपसंक्या के खिलाफ भेद भाव, कोई जाती जनगड़ना नहीं 2013 के बाद से दलितों के खिलाफ अपराद में 46.11 प्रतीशत की वृद्धी हुई है 2013 के बाद से आदिवासियों के खिलाफ अपराद में 48.15 प्रतीशत की वृद्धी हुई मोधी सरकार जाती जनगड़ना से क्यो भाग रही है पाच्वा, महिलाओं पर अत्याच्वार बेटी बचाओ बना दोशी बचाओ छटा, सार्जनिक स्वास्थे और कोविड उन्निस कुप्रबंधन सात्वा, MSME और GST, मेक इन इंजिया की विफलता आठ्वा, गरीब परवार असमानता, पुंजी पतियों की सरकार सार्जनिक शेत्र नौँ, चीन अगनिवीर आतंगवाद दस्वा, लोकतंत्र की हत्या मोधी सरकार और भाजपा, RSS नहीं चाहते कि भारत के लोग वास्तविक्ता देखें लेकिन भारत को अब एहसास हो गया है कि वह हमारे नेता श्री राहूल गांधी जी के इंग्रत्वित्व में भारत जोड़ो निया यात्र की माध्यम से आगामी 2024 चुनावो में एक साथ मिलकर शक्तिश्वारी तरीके से अपनी आवाज उठाएगा भारत लड़ेगा नियाय का हग मिलने तक मिश्रा सहाप मद्येप्रदेश कॉंगरेस कमिटी के अध्यक्ष आदर सीटू परभारीजी का के के मिश्रा सहाप का धेनेवाद करना चाहूंगा कि फिर एक बार आपने मुझे पत्रकारों से यहां पर भोपाल में रूबरू होने का मौका दिया यू तो विधान सभा के चुनाव में मैं चार-पाच दिन भोपाल में था और फिर डेरा जमाने का अधेश हुआ इंदोर में तो मालवा रीजन के पतरकारों को तो मैं बहुत मिला लेकिन आप लोगों से मातर दो मुलाकाते मेरी यहां पर पताया कि AICC ने जवाबदारी दी है कि लोगसवा के चुनाव के लिए मीडिया कम्यूनिकेशन और मीडिया से संपर्क और कॉडिनेशन करना यह मद्यपरदेश में मेरी जवाबदारी रहेगी आप सबका सयोग रहेगा और हमारे जितने भी प्रवक्ता है पुरे मद्यप इस रूप से आपके सामने आया हूं कि आप सभी को पता है कि आधरनिया श्री राहूल गांदी जी की जो भारत जोडो न्या यात्रा है वो 14 जन्वरी से वारंभ हो रही है उसकी शुरुआत हो रही है मनिपूर से मुंबई तक इस यात्रा ने जाना है पिछली यात्रा के दौरान भी बहुत अच्छा उसमें प्रकिसाद मिला उसमें बहुत से लोग जुड़े बहुत विचार विमर्श हुआ और भारत जोडो यात्रा जो थी वो पूर्ण तरीके से 4000 किलोमेटर के करीब चलके आदर्निय शिराहुल कांदी जी कन्या कुमारी से ले करके कश्मीर पर उन्होंने उसको संपन किया जनता की नबस को टटोला जनता के विश्यों को लिया अब ची बार जो यात्रा है वो भारत जोडो न्याय यात्रा है वो इसलिए क्योंकि हम देख रहें कि मौजूदा जो केंदर की सरकार है या भारतिय जनता PARTY की राज़ों के अंदर सरकारे उस से किस तरह से जनता प्रताडित है परेशान है यानि पिछले 10 साल अन्यायका ये इसका शीर्शक हमने मुख्य रूप से रखा है 66 दिन 673 किलो मीटर 110 जिले 15 राज्यों के अंदर और आपके मद्यपरदेश से भी ये यात्रा गुजरेगी मद्यपरदेश में से 7 दिन 698 किलो मीटर और जितनी लोग सबाए वहां से आएंगी उस रूट पर उन लोग सबाओं के लोगों को भी शिराहूल गांदी जी मिलेंगे और मद्यपरदेश की जनता से मैं आगरे करना चाहता हूँ आपके माध्यम से कि आम जनता भी इस भारत जोडो न्यायातरा के साथ में जुड़ सकती है ऐसा नहीं है कि जो कॉंग्रेस के करीब मातर वही जुड़ सकते हैं इसके लिए कॉंग्रेस पार्टी ने और अधरनिय शिराहूल गांदी जी ने व्यवस्ता भी कर रखी है कि भारत जोडो न्यायातरा.com इसके जरिये से आम इंसान जो हमारी आइडेलोजी से जुड़ना चाहता है हमारे विचार धारा से जुड़ना चाहता है वो व्यक्ति इसके जरिये से या मुबाइल नंबर भी दिया है अभी हम आपको ये पैंपलेट वगेरा देंगे और यही पैंपलेट जो है ये हमारे कारकरता पनादिकारी ये सब जनता के बीच में भी ले जाएंगे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस निया यातरा के साथ में जुड़ सके इसमें डिजिटल माध्यम से भी प्रचार पसार होगा और मुख्य रूप से जो जनता के मुद्दे है यानि सबसे बड़ा मुद्दा अगर आज देश के अंदर देखा जाए तो वो वे रोजगारी का मुद्दा बनता है मद्देपरदेश के अंदर भी वे रोजगारी के हालात वही है जो बाकी के देश के अंदर अगर आकड़े देखे जाएं तो सरकारी आकड़े हैं मैं आपको बताना चाहूंगा कि 2012 में जो एक करोड नौजवान वे रोजगार थे 2022 के अंदर उसकी संख्या बढ़कर के 4 कर 45 वर्ष में इतनी बिरोजगारी नहीं जो आज की तारीफ में बिरोजगारी है महंगाई देखें तो महंगाई आसमान चू रही है और महंगाई के जरिये अगर मैं कहूं तो पेट्रोल डीजल ही नहीं बलकि खाने का तेल हो जीवन आवशक वस्तुए हैं आटा, चावल, ताल, डही, दूद, तमाम सारी चीजें जो हैं वो महंगी हो गई हैं हर चीज पर जीएस्टी लग चुका है और जीएस्टी अगर जीएस्टी की बात करें तो मेरे ख्याल से हवाई चपल का जिकर प्रदान मंत्री जी ने करा था कि मैं हवाई चपल वालों को हवाई जाज में देखना चाता हूं लेकिन आज उसी प्रदान मंत्री ने हवाई चपल से लेकर हवाई जाज तक जीएस्टी लगाई हवाई चपल पर भी जीएस्टी है पहनने की चीज हो औरने की चीज हो सब पर जीएस्टी है और शावकारों के लिए या जो धनवान है धनकुबेर है हीरे जवारात पर मातर GSP 3 प्रतिशत है खाने पर 5 प्रतिशत से लेके 8 प्रतिशत तक है तो अगर ये सारी चीज़ें देखें तो ये इस देश का बहुत बड़ा मुद्दा है तीसरा मुद्दा है किसानों के साथ में दोखा ये सरकार ने जो किया है किसानों की आए दुग्दी करने की बात इन्होंने कही कि 2022 तक हम किसानों की आए दुग्दी करेंगे आए तो दुग्दी नहीं कर सके लेकिन लागत कई गुना हो चुकी है आज एक किसान की लागत देखें, तो 25,000 रुपे प्रती हेक्टर उसकी लागत है, और 27 रुपे प्रती दिन वो किसान मातर कमाता है, MSP उन्होंने कहा कि C2 प्लस 50 प्रती शतम देंगे, क्या वो मिल रही है किसानों को, उन्होंने जिस तरह से GST लगाई है किसानों के औजारों पर, या यूरिया, या और खादपदार जो है उन पर जिस तरह से GST लगाई है, उस से पता चलता है कि ये सरकार जो है, ये हाथी के किदात खाने के और दिखाने के और और आपको बता दू कि जो किसान सम्मान निदी है क्योंकि मद्यपरदेश के अंदर हम हैं तो किसानों की बात करना बहुत जरूरी है